नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब काई बार फिर से टीचर सॉलिशन के यूट्यूब चैनल पे और आज हम बात करेंगे आपके RRB NTPC की जो वेकेंसिस आने वाली हैं और जिसके फोर्म आपके 14 सेप्टेंबर से स्टार्ट हैं और वेकर मैं वेकेंसिस की बात करूँ तो काफी अच्छी वेकेंसिस आपको RRB NTPC की इस बार non-technical में देखने को मिल रही हैं तोटल वेकेंसिस की अगर मैं बात करूँ तो 11,558 के आसपास आपके वेकेंसिस आपको टोटल वेकेंसिस देखने को मिल रही हैं जो कि एक काफी अच्छी number of vacancies हैं और अगर आप एक job secure करना चाहते हैं अपने 2024 के अंदर तो ये vacancies जो हैं काफी अच्छी है और अगर मैं पोस्ट की बात करता हूँ तो कम सेखम 5 पोस्ट पे vacancies निकली हुई है और काफी अच्छी पोस्ट है जिसमें बहुत अच्छी आते ही है कि उसमें important क्या है लेकिन अगर आप तयारी करने बैठे railway rrb ntpc की तो सबसे ज्यादा important topic कौन से हैं जिससे कि आप सबसे पहले उनकी तयारी करें फिर बाद में जो बचे हुए topic है जो बहुत कम पूछे जाते हैं फिर आप उनकी तयारी करें ठीक है और सबसे मह वीडियो को start करते हैं पूरी वीडियो आपको देखनी है और जो जो चीजे मैं आपको बताऊंगा important वह आपको not भी करनी है ठीक है तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं आपके railway के आने वाले questions की यह जो आपका data है rrb के आपके paper होते हैं आपका ntpc का भी paper होता है ठीक ह वाले तो यह जो पूरा data है यह सभी को मिलाकर है यानि कि rrb ने अब तक इन portion में कितने कितने question पूछे हैं और ऐसा कौन सा portion है जिसमें सबसे ज़्यादा question पूछे है ठीक है चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे science की तो science में जो सबसे ज़्यादा question आपको rrb पूछता है च उसके just बाद आपके chemistry में आपके question पूछे जाते है second number भी science के अंदर यहापर आप देख सकते है 2022 question है और biology में 214 question है ठीक है तो सबसे पहले अगर आप science तयार कर रहे है science को पढ़ रहे है तो सबसे पहले आपको क्या करना भाई biology के question तयार करने है ठीक है ना फिर उसके बाद के question दो या तीन question एक या दो question आपको computer के भी RRB NTPC के अंदर पूछ लिया जाता है ठीक है ना और चलिए हम बात करते है फिर आपका परियावरेंजन के environment study के question भी आपको एक या दो question आपको देखने को मिलेगा ठीक है तो यह portion आपको तयार करना है तो सबसे पहले आपको biology तयार करना है फिर आपको अपना physics के question तयार करने है उसके आपको computer के question आपको तयार करने है तो इसी sequence में आपको अपनी तयारी करनी है इस portion को लेके ठीक है आगे बढ़ते हैं next section की बात करते है math के section के अगर मैं बात करूं तो यह RRB के जितने भी paper हुए है ठीक है RRB में अ technical हो non-technical हो चाहिए आपका group D हो उसका पूरा यह math का सार है ठीक है ना तो काफी सारे अगर मैं topic की बात करूं तो topic बहुत सार है लेकिन इन में से important कौन से है इन में से important कौन से है जो आपको RRB NTPC NTPC के लिए तयार करने है इसमें वो कौन-कौन से important है वो भी मैं आपको बत सब्सक्राइब आपको नहीं तयार करने NTPC के लिए ठीक है कुछी important topic है जो मैं आपको बताने वाला हूँ ठीक है हम इसमें आगे बढ़ते हैं इससे हम related बात आगे करेंगे कि कौन से important है पूरा math आपको नहीं पढ़ना है कुछ important topic है जो RRB NTPC आपके एक्जाम में और क्योंकि यह जो general knowledge का section है काफी बच्चों का कमजोर होता है ठीक है तो सबसे पहले अगर आप तयारी करने जा रहे हैं general knowledge की RRB के एक्जाम की यह पूरे RRB के एक्जाम के में बात करूं चाहे को नहीं टेक्निकल हो या फिर आपका एकनोमिक सरी आपके question पूचे गए और आपके प्रागता समाने ने की आपके अपके प्रण्ट आफेर हो या फिर आपके जो भारत में कौन पर्थम कौन पहले पहले लास्ट है न तो यह जीज़े पूचे गई हैं लास्ट रोख हैं नहीं यह कौन पर्थम है ठीक है तो य अगर मैं बात करना है आपका एक्जाम पेटन है वह बहुत जादा इंपोटेंट है उसको समझना आपको बहुत जादा इंपोटेंट है अगर मैं बात करनु इंटिपी में आपका एग्जाम होता है एक तो आपका स्टेज बन होगा याइनि₁क कांच रूकर और आपका स्टेज 2 होगा जिसको मेंस का एग्जाम बोलते है रहाँ अंतर यह ही जो आपका प्रिक कर रोचार और और अगर अच्छे माउलने का है। है और आपका फूचर सब्सक्राइब करतें हैं जिसमें बच्चे को बैठने OVERगा워서 इसमें आपके 3 section आपके 3 में आते हैं ठीक है और आपकी जो duration होती है exam के वो 90 मिनिट की रहती है ठीक है ना 3 section के अगर मैं बात करूँ सबसे पहले आपका general awareness का होता है जिसमें आपके 40 question आपके पूछे जाते हैं एक question आपका एक number का रहता है ठीक है mathematics के अगर मैं बात करूँ यान के math section के अगर मैं बात करूँ तो 30 question आपके पूछे जाते हैं और एक question आपके पेपर रहता है सबसे बड़ी बात यही है एक चीज मैं और बता दू जर्नल अवेर्नेस की आपको तैयारी करनी है वह मैंस से related करनी है जो आपको तैयारी मैंस की ही करनी है ठीक है mathematics का जो लेबल है वह आपको मेंस वाला ही करना है ठीक है और reasoning के अगर मैं बात करूँ रिजनिंग अब काफी अगर पिछले साल की मैं बात करूँ जो पीछे की जो पेपर थे last लास्ट जो पेपर गए है न्टीपीसी के उसमें अगर मैं reasoning के बात कर लो तो हर एक reasoning को point को छुआ है RRB ने चाहिए फिर वह आपकी SSC की reasoning हो ठीक है चाहिए फिर वह आपकी banking की reasoning हो तो दोनों तरह की reasoning के कोश्चन आपके RRB NTPC के paper में देखे गए थे ठीक है तो यह थे आपके 100 में से maximum marks आपको लाने है ताकि आपका paper qualify हो जाए और सबसे बड़ी बात negative marking भी र multiple choice आपके question रहेंगे subjective question आपके नहीं रहेंगे यानि कि आपका question रहेगा और उसमें नीचे आपके चार option रहने वाले हैं ठीक है तो कुछ इस तरह से आपका paper आएगा अब बात करते हैं सबसे most important section की यानि कि mains का exam ठीक है mains का exam हम आशा करते हैं कि आप सभी प्री qualify करें और आपको mains में बैठने का chance मिले और mains में अगर आप बैठते हैं तो आपको कुछ इस तरह का exam pattern आपको देखनों को मिलता है जिसमें आपको फिर अगें multi type choice question देखनों को मिलेंगे ठीक है अगर मैं section की बात कर लूँ अगें आपको तीन section आपको देखनों को मिल हाँ के अधिक हैं के आपके कोशन पर देखनों को मिलते हैं जिसमें विम्कौरटपीक हैं वह सबसे पहले त्यार करने है तो नंबर होने चाहिए अगर आपको पताई है बेरोजगारी कितनी है इंडिया के अंदर कि अगर आपको पताई है आपको पताई है आपको पजल की तैयारी करनी है पिछली पेपर में आपको बहे पुजल के question देखनों को मिल देख ठीक है तो पुजल आपको बनाने आने चाहिए परह साथ आपको Gothic के question आपको कि आने चाहिए थिक हैतल अगर question के मैं बात कर लू तो 120 starving का पेपर होगा 120 question आपको देखनों को मिलेंगे यानिए के एक question आपका एक number का रहने वाला है main's के exam में ठीक है negative marking के अगर बात कर लो तो negative mark के आपकी वंधर रहेगी यानि अगर आपने तीन question गलित करें तो आपका एक number साफ हो जाएगा ठीक है तो कुछ इस तरह से आपका main's के exam का pattern रहता है अब चलिए बात करते हैं important topic की ठीक है सबसे पहले हम बात करेंगे stage 2 की ही बात करेंगे हम ठीक है stage 2 की ही बात करेंगे जो कि आपका main's का रहता है ठीक है main's का रहता है stage 2 की हम बात करेंगे ठीक है और सबसे पहले हम बात करेंगे आपके सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे इंपोर्टेंट क्या है सबसे पहले पहले आपको क्या पढ़ना चाहिए ठीक है सबसे पहले जो देखा गया है आराद भी एकनोमिक्स के सबसे पहले पढ़िएगा इसके बाद आपके कोशन आपको देखने को मिलेते ठीक है कुछ इस तरह से आपका राहता ठीक है आगे बाद करते हैं उसके बाद आपको जोगरफी आपको उसके बाद जोगरफी की तयारी करनी है जोगरफी के कोशन आपको देखने को मिले ठीक है यह ना कुछ इस तरह से आपका में में कोशन आय थे कोशन अर्फ फॉछन ठीक है पर्टिक पैसे बात करो कितने पचास में से तो सबसे पहले आपको बायो ही इसके बातों है और फिजिक्स में से तो नामात एक कोशन आपको या एक या एक भी नहीं को देखने को मिला था ठीक है जो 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 पॉझा गया था का पूझा घए पॉझा का घणा करना है पिर इक आपको पूछा गया था ठीक है फिर उसके बाद आपको साइंस में करेंगे तो बाइलोजी और आपका केमेस्ट्री करेंगे ठीक है बाकि अगर उसके बाद कोई छुट में जादा कोई दिक्कत नहीं एक सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट जी जो आरार भी एंटीपी से एक्जाम में देखनों को मिलत है और उस वीविद के पॉशन में से काफी सारे कोशन पूछे गए अरार भी एंटीपी सी मेंस के एक्जाम में चाहे मैं डांस की बात कर लूँ है ना डांस फॉम की अगर मैं बात कर लो नुकलियर पावर के अगर मैं बात कर लो नुकलियर पावर जो आपके हैं साथ पू तरह को मिलती है तो यह वो सभंगर रिलेटिड है इसतार से पोचा गया य Kayla diese be ओर उर्गनजेशन कि स्थापना कब हुई लिए इससारे वाला पार्ट होता है विवित के उसमें सारे को चला को आइज बात करते हैं कर देखनें को मिलाउट कि और उत्पादन से रिलेटिट एक उत्पादन से रिलेटिट रागोग उत्पादन को यह इस तरह से कोशन बहुत जादा इसे मनलब और इन पर ज्यादा ध्यान भी नहीं देता है इस्ट्री पढ़ लेगा है इस्ट्री आपको पर के जानी है तो लेकिन फिर आपको करना है और आप क्या करेंगे तो आप मिड़ी और अपनी हिस्ट्री तयार करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको मेंस के लिए तयार करना है और यहीं आपका प्री में रहेगा जो आप मेंस की तयारी करेंगे वही आपकी प्री में काम आने वाली है तो मेंस की तयारी करेंगा प्री आपका अपने आप हो जाएगा तो कुछ इस तरह से आपको जीगे की तयारी करनी है चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे ज्यादा बढ़त लो जो जाएगा बड़ उसके बाद आपको जो सबसे ज्यादा पूछा आप मैंसुलिकेशन का आपका पूछा क्या था तक새 मैंसुलिशन पुछे गए तो उसके बाद आपको घोमेट्री तयार करना टीक है जो मैट्री आपको तयार करनी है जान सवाल आपको आने चाहिए और एक बाद करना ने की तयारी आपको करने कि अगर बात करू तो प्री में तो काफी आई थे लेकिन में प्रयंस के प्पेपर करना चाहते थो तो तयारी करना चाहते तो रेल्वेर और रबंटिपसी की तयारी हम अपने चैनल इसी चैनल पर कराएंगे टीचर सॉलुशन पर ही तो बिल्कुल भी परिशान नहीं होना है इसलिए चैनल पर बने रहेगा चैनल को सब्सक्राइब करके रखेगा ताकि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें कि पूरी तयार हैं कि कौन-कौन से टोपी इंपोटेंट है और किस लेवल के सवाल आपको करने हैं जो आपके एक्जामें बिल्कुल हूब हुब हुदे लों को मिलेंगे ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टोपिक की बात करते हैं जो कि आपको तयार करके जाने है तोपिक की बात कर लेते हैं दो पूरी करने है यह अब्रे से मसीं करने हैं इसी करम में आपको तयार करने हैं एक हाथसे आपके आपके कि आपका देदिया 79 की पावर इस तरह के सवाल आते हैं तो ये वह आपको तयार करने हैं आपको प्रीवेश सेर में मिल जाएंगे ठीक है तो ये वी इसकी भी तयार नहीं है आपको कराएंगे ठीक है बड़ी बड़ी पावर होती है चोटी-चोटे नंबर की तो यह चोटे त्टिक के सवाल करके जाने हैं सवाल को त्यार करके जाने हैं या त्टेबुलर होगा तो इसके भी सवाल आपके आते हैं दो तिन नंबर आपके बहुत इजी होता है हड़ा नहीं होते हैं प्स सब कुष आपको सब कुछ हई है बस 28 में से 28 में से सिर्फ आप 28 नहीं करने अगर 12 पहले त्यार कर लेते हैं तो आप मैट में पूरा पॉर्शन करके आएं beginnen सबसे पहले आपको यह बारा तयार करने उसके बाद आगर आपके पास टाइम बसता है तो आप पूरा मैध कवर कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है ठीक है ना तो मैध की तयारी आपको कुछ इस प्रकार करनी है ठीक है मैं हमने बता दिया और रिजनिंग सबसे करनी करनी है तो करने के सब्सक्राइब आपको बनानी आनी चाहिए तभी आप मतलब तो आपको तयारी करनी है ना कुछ उत्ते बिली हैं कुछ बेड़ बकरी हैं तो इस तरह के करनी करनी है तो काफी अच्छा वेपर आपको देखनों को मिलेगा और अगर आप त्यारी करना चाहते हैं तो हमारी चानल से जुड़ जाईएगा सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा होगा और लेकिन हम जो लेवल रखेंगे मैंस का रखेंगे मैंस की तैयारी हम आपको करागे चलेंगे ताकि आपका प्री अपने आप भी कोलिफाई हो जाए ठीक है तो चलिए बने रहेगा खुश रहेगा अमने ध्यान रहेगा और पढ़ते रहेगा नमस्ते टाटा थैं आपका बने गढ़ पमजाब लेक दो झाब मेंस की तैयारी इवा जाजरी हम आपकी वाय झानी टाजरी हम घँसास् własरओा ले बने खिलतात सनों मैंस की वो कि आदिए इन आपका सकतÓ आपक leads मिथा घ sesे लिन ए उन्हार्यों सूँरे और चापका समने घजा फिते रहें इ Suppose